Hanumanta films में आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। पिछले एपिसोड में आपने जाना कि अभिनय के सबसे खूबसूरत पहलू में से एक पहलू जो आपके चेहरे के Expression, चेहरे के भाव को खूबसूरत तथा विविधता लाकर आपके अभिनय में चार चांद लगाता है, तो वहीं आपको श्रेष्ठ अभिनेता बनने के लिए अग्रसर करता है। तो उन्हीं श्रेष्ठ पहलू में से एक पहलू है संचारी भाव। संचारी भाव क्षणभंगुर होता है, जो एक रस से दूसरे रस में अनुचित तरीके से संचार करता रहता है, इसी वजह से उसे संचारी भाव कहते हैं या व्याभिचारी भाव भी कहते हैं। ये अल्प समय के लिए होता है, कुछ समय बनता है, नष्ट हो जाता है। तो भरत मुनि ने संचारी भाव को 33 प्रकार के बताया है। तो उन्हीं संचारी भाव को हम एक एक कर विस्तार से जानेंगे कि वो संचारी भाव को हम कैसे पहचानें, क्या उसका स्वरूप होता है, उस समय उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या होता है, चेहरे पे Expression कैसा होता है, क्यों उत्पत्ति होता है, आदि आदि, इन सभी को हम विस्तार से बताएंगे। तो वहीं इसका अनुभाव और विभाव को हम अगले किसी अन्य एपिसोड में बताएंगे आपको। तो आइए जानते हैं उन 33 प्रकार के संचारी भाव के विस्तार से। निर्वेद, निर्वेद का अर्थ है खुद को कोसना, अर्थात खुद के गलती पर ग्लानि महसूस करना। जब व्यक्ति वियोग, दरिद्रता, अपमान, व्याधि आदि को जानकर जब उदासी महसूस करता है, तब उस भाव को निर्वेद कहा जाता है। ये भावना संसार के प्रति उदासीनता प्रकट करती है, ये इसके अनुभाव है। दूसरा है गर्व। जब व्यक्ति सुंदरता, ज्ञान, धन, शक्ति आदि के मद से उत्पन्न होने वाले भाव को गर्व कहते हैं। अनादर, अपेक्षा इसके अनुभाव है।
जब प्रिय वस्तु या व्यक्ति की प्राप्ति में बाधा पड़ने की आशंका से उत्पन्न होने वाले भाव चिंता होता है। इसके अनुभाव है मुख मलिन होना, दुख, सूनापन आदि। अगला संचारी भाव है मोह। जब व्यक्ति दुख, भय, चिंता, वियोग आदि के कारण मन विक्षिप्त हो जाए, उस भाव को मोह कहा जाता है। इसके अनुभाव है चेतनाहीन होना, ज्ञान का नष्ट हो जाना आदि। अगला संचारी भाव है विषाद। विषाद का अर्थ होता है दुख, दर्द। जब व्यक्ति के उत्साह भंग हो जाए, इच्छित वस्तु प्राप्त का न होना, किसी कार्य में असफल होना आदि परिस्थिति में उत्पन्न भाव को विषाद कहते हैं। इसके अनुभाव है चेहरे पर दुख का भाव दिखना। अगला संचारी भाव है दैन्य। इसका अर्थ होता है गरीबी। दुख और दरिद्रता से उत्पन्न हुई मन की अवस्था को दैन्य कहा जाता है। इसका अनुभाव है हीनता, मलिनता आदि। नंबर सात पर है असूया। असूया के अर्थ होता है दूसरे की महानता या तरक्की को देखकर जलना। जब कोई व्यक्ति दूसरों की तरक्की को देखकर उसे हानि पहुंचाने के भाव को असूया कहा जाता है। इसके अनुभाव है तिरस्कार, कठोर शब्द का इस्तेमाल करना आदि। अगला संचारी भाव है मृत्यु। मरने के समान कष्ट को अनुभव करना ही मृत्यु का भाव कहा जाता है। इसका अनुभाव है शरीर को निष्क्रिय कर लेना। मद। मद का अर्थ होता है गौरव, घमंड आदि। जब कोई व्यक्ति मोह के साथ आनंद को प्राप्त करना ही मद कहा जाता है। इसका अनुभाव है आंखें लाल होना, अनर्गल बातें करना, मुस्कान आदि आदि आदि। आलस्य। श्रम के कारण व्यक्ति के उत्साह में हीनता से शिथिलता की जो उत्पत्ति का भाव हो, वही आलस्य कहलाता है। इसका अनुभाव है व्यक्ति को एक ही स्थान पे पड़े रहने की भावना ही इसका अनुभाव है। श्रम। अत्यधिक कार्य करने के कारण शरीर में आई थकान को श्रम कहा जाता है।
इसका अनुभाव है अंगड़ाई लेना, लंबी लंबी साँसें लेना आदि। उन्माद, शोक, भय, क्रोध, काम के कारण मन भ्रमित होने से उत्पन्न भाव है उन्माद। इसका अनुभाव है रोना, हंसना, अपने आप से बातें करना आदि। अगला संचारी भाव है अभिहित्या। इसका अर्थ होता है अपने खुशी या हर्ष को छुपाना। लज्जा, गोपन, श्रम आदि भाव के कारण किसी बात को छुपाने के भाव को अभिहित्या कहते हैं। इसका अनुभाव है मुंह देखना, मुंह नीचे करके देखना, बातें बदलना आदि आदि आदि। चपलता अगला संचारी भाव है। ईर्ष्या और द्वेष आदि के कारण उत्पन्न भाव को चपलता कहते हैं। इसका अनुभाव है कठोर शब्द का इस्तेमाल करना, अर्थात कठोर वचन बोलना ही इसका अनुभाव है। अगला संचारी भाव है अपस्मार, जिसका अर्थ होता है मूर्छा। मानसिक संताप की अधिकता में मन में उत्पन्न भाव को अपस्मार कहा जाता है। हाथ पैर पटकना, धरती पर गिरना इसका अनुभाव है। अगला संचारी भाव है भय। किसी अहित की आशंका से उत्पन्न भाव ही भय है। इसका अनुभाव है कंप, आशंका आदि। कंप का अर्थ होता है आवाज़ें कांपना, शरीर का कांपना, डर आदि आदि। ग्लानि अगला संचारी भाव है। जब व्यक्ति के मन में खिन्नता का भाव उत्पन्न हो, वही भाव ग्लानि कहलाता है। इसका अनुभाव है मन का उचटना, मन का न लगना आदि। व्रीड़ा अर्थात लज्जा अगला संचारी भाव है। जब पसंद के व्यक्ति को देखने से उत्पन्न लज्जा, संकोच, प्रतिज्ञा, पराजय आदि भाव को व्रीड़ा कहते हैं। इसका अनुभाव है संकोच, आंखें छुपाना आदि आदि।
अगला संचारी भाव है जड़ता, जिसका अर्थ होता है विवेक शून्य। विवेक शून्यता का भाव जड़ता होता है। इसका अनुभव है मौन हो जाना, टकटकी लगाकर देखना आदि। हर्ष अगला संचारी भाव है, जिसका अर्थ होता है खुशी। इच्छित वस्तु को प्राप्त करने के बाद जो भाव उत्पन्न होता है उसे हर्ष कहते हैं। इसका अनुभव है मन गदगद होना, प्रसन्नता आदि आदि आदि। धृति अगला संचारी भाव है, जिसका अर्थ होता है इच्छाओं की पूर्ति। ज्ञान और सत्संग के संपर्क से भय और चिंता, चित्त की अविचलता इत्यादि विकारों को शांत करने वाली बुद्धि को धृति कहलाती है। इसका अनुभव है आनंद, धैर्य, संतोष आदि। मति अगला संचारी भाव है। जब व्यक्ति शास्त्र और ज्ञान की प्राप्ति के बाद किसी निश्चय पर पहुंचना ही मति कहा जाता है। इसका अनुभव है आनंद, धैर्य, संतोष आदि। आवेग, जब व्यक्ति किसी आकस्मिक भय से उत्पन्न भाव को आवेग कहते हैं। आवेग का अनुभव है हर्ष, शोक, भय, कंप आदि। कंप का अर्थ होता है कांपना, चाहे वो कांपना आपके जुबान में हो या शरीर से हो। उत्सुकता, जब व्यक्ति को किसी इच्छित वस्तु की प्राप्ति में विलंब सहन न कर पाना वो उत्सुकता होती है। इसका अनुभव है आतुरता, व्याकुलता आदि। अगला संचारी भाव है निद्रा। जब व्यक्ति शारीरिक थकावट, श्रम आदि से उत्पन्न चित्त को निद्रा कहते हैं। इसका अनुभव है अंगड़ाई लेना, आंखें झपकाना आदि। स्वप्न अगला संचारी भाव है। जब व्यक्ति सोते हुए अवस्था में जागते हुए व्यक्ति की तरह आचरण करने के क्रिया को स्वप्न कहते हैं। इसका अनुभव है हर्ष, शोक, ग्लानि, क्रोध आदि। बोध अर्थात विवेक। जब व्यक्ति को ज्ञान प्राप्त करने के पश्चात और निद्रा के बाद चेतना को प्राप्त करना ही बोध कहलाता है। इसका अनुभव है शांति, अंगड़ाई लेना आदि।
उग्रता वही अगला संचारी भाव है। जब व्यक्ति अपमान और गलत व्यवहार इत्यादि के कारण उत्पन्न निर्दयता ही उग्रता कहलाता है। इसका अनुभाव है मारपीट करना आदि। तो अगला संचारी भाव है व्याधि अर्थात रोग। जब व्यक्ति वियोग, योग या दुर्घटना के कारण उत्पन्न मन स्थिति को व्याधि कहते हैं। इसका अनुभाव है व्याकुलता, कंप आदि। अगला संचारी भाव है अमर्ष। इसका अर्थ होता है विरोधी का उपकार करने की अक्षमता से उत्पन्न दुख। जब व्यक्ति को किसी के अनुचित व्यवहार से उत्पन्न हुई असहनीयता और असहिष्णुता के भाव ही अमर्ष है। इसका अनुभाव है भौहें कुटिल करना, आंखें लाल होना आदि। वितर्क अगला संचारी भाव है। जब व्यक्ति को अनिश्चितता और संदेह के कारण मन में उत्पन्न भाव वितर्क है। इसका अनुभाव है बिना तर्क के बातें करना आदि। अगला संचारी भाव है स्मृति। जब व्यक्ति वस्तुओं और अन्य व्यक्तियों की अनुभूति या स्मरण करता है, उसे स्मृति कहा जाता है। इसका अनुभाव है चपलता, भौएं को चढ़ाना आदि। अगला संचारी भाव है शंका। जब व्यक्ति को किसी भी प्रकार की हानि की संभावना होने की आशंका से शंका का भाव उत्पन्न होता है। इसका अनुभाव है मुंह का रंग बदलना, कंप आदि। अनुभाव का अर्थ होता है संचारी भाव को समझने के बाद आपके बाहरी क्रियाएं अर्थात शारीरिक क्रियाएं, चेहरे की Expression आदि अनुभाव कहलाता है। ये थे भरत मुनि जी के द्वारा बताए गए तैंतीस प्रकार के संचारी भाव। आपको ये कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं।
सॉरी अगले वीडियो में हम जानेंगे रस और भाव के बारे में विस्तार से। धन्यवाद, नमस्कार।